तो Jio Payments Bank के बारे में अगर आप जानना चाहते हो कि कैसे account open करते हैं, क्या फीस एंड चार्जेस है, क्या बेनिफिट है, क्या लिमिटेशन है, सारी चीज़ें मैं आज आपको इस वीडियो में Jio Payments Bank के बारे में बहुत सिंपल तरीके से बताने वाला हूं। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं एक इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में। काफ़ी सारे लोगों को ये लगता है कि Jio Payments Bank में सिर्फ जियो यूज़र्स ही अपना account open कर सकते हैं। तो देखो ऐसा नहीं है। Jio payment bank में account open करने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप जियो यूज़र हो या जियो सिम, जियो की सिम आपके पास हो। नहीं भी है तो भी आप अपना अकाउंट यहाँ पे ओपन कर सकते हो। कैसे करना है वो अभी मैं आपको आगे बताऊंगा। स्टार्ट करते हैं हम यहाँ पे फीस एंड चार्जेस से कि क्या कुछ फीस एंड चार्जेस इस अकाउंट में लगेंगे। तो देखो यहाँ पे ना कोई भी फीस एंड चार्जेस जियो आपसे नहीं लेता Jio Payments Bank के लिए। मैंने एक ऐसा बैंक अकाउंट देखा है, मैंने कई सारे ऐसे भी बैंक अकाउंट देखे हैं जहाँ पे account open करने में फीस एंड चार्जेस कुछ लगते हैं, लेकिन यहाँ पे कोई भी फीस या चार्ज आपको नहीं देना है इस Jio Payments Bank में। प्लस ये एक जीरो बैलेंस अकाउंट है, तो यहाँ पे आपको कोई भी बैलेंस मेंटेन नहीं करना होगा, नहीं भी करोगे तो कोई भी चार्ज आपके ऊपर नहीं लगेगा। लेकिन अगर आप जितना भी बैलेंस अपने इस अकाउंट में मेंटेन करोगे उस पर आपको 3.5% का इंटरेस्ट पर एनम मिलेगा। जितने भी आप अमाउंट अपने अकाउंट में रखोगे उस पर एक साल का 3.5% इंटरेस्ट आपको मिलेगा। लेकिन ये जो इंटरेस्ट है ये आपको क्वार्टरली यानी कि हर तीन महीने में आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। अब जैसा कि यहाँ पे कोई फीस एंड चार्जेस नहीं है तो यहाँ पे सिर्फ आपको वर्चुअल debit card मिलता है, फिजिकल कोई debit card नहीं मिलता जिससे कि आप एटीएम से मनी विड्रॉ कर सको। जियो के अपने आउटलेट्स हैं, अपने पेमेंट्स बैंक है, वहां से आप मनी विड्रॉ कर सकते हो, लेकिन फिजिकल आपको debit card यहाँ पे अभी के लिए नहीं मिलता। अब जैसा कि ये एक जीरो बैलेंस अकाउंट है तो यहाँ पे कुछ लिमिटेशंस भी हैं। ज़्यादातर लोग इस अकाउंट को यूपीआई यूज़ करने के लिए ओपन करते हैं। तो अगर आप इसमें account open करके अपना यूपीआई के लिए रजिस्ट्रेशन करते हो तो स्टार्टिंग के 24 आवर्स के अंदर आपको कुछ लिमिटेशन मिलते हैं, जैसे कि आप मैक्सिमम 5000 ही पर ट्रांजैक्शन में शेयर कर सकते हो और दिन की आपको पाँच ही ट्रांजैक्शन मिलती है। स्टार्टिंग के 24 आवर्स के बाद फिर भी आपको कुछ लिमिटेशंस मिलते हैं, जैसे कि आप मैक्सिमम अमाउंट 5000 ही शेयर कर सकते हो पर्सन टू पर्सन। मतलब कि आप अपने किसी फ्रेंड को, फैमिली मेंबर को मनी ट्रांसफ़र कर रहे हो तो आप सिंगल अमाउंट जो है वो 5000 तक की ही कर सकते हो और दिन में आपको ऐसी पांच ट्रांजैक्शन आप कर सकते हो। लेकिन अगर आप किसी मर्चेंट को पे कर रहे हो, मर्चेंट को जैसे कि आप किसी शॉप पे हो, आप किसी स्टोर में हो, रेस्टोरेंट में हो, वहां पे अगर आप पेमेंट करते हो तो ये लिमिट आपको दिन की वन लाख रुपए तक की मिल जाती है। अब अगर आप Jio Payments Bank में अपना account open करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हो? देखो बिल्कुल सिंपल सा तरीका है। आपके फ़ोन में माई जियो का ऐप होना चाहिए, ऑलरेडी है तो ठीक है, नहीं तो आप गूगल प्ले स्टोर से या ऐप स्टोर से उसको इंस्टॉल कर सकते हो।
ऐप इंस्टॉल करने के बाद आप उसको ओपन करोगे, अंदर आपको एक बैंक का ऑप्शन मिलेगा, उस पर टैप करोगे तो आपको लेट गेट स्टार्ट का ऑप्शन आएगा। उस पर आप टैप करोगे तो देखो अगर आपके फ़ोन में डबल सिम है, एक जियो का है या फिर एक कोई और सिम है, तो आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा कि कौन से सिम को चूज़ करके आप अपना कौन से नंबर से account open करना चाहते हो। तो जियो चूज़ कर सकते हो या दूसरा है तो वो भी चूज़ कर सकते हो। और अगर आपके फ़ोन में सिंगल सिम ही है तो ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन पे एक ओटीपी आ जाएगा और उससे वेरीफाई हो जाएगा। अब वेरीफाई होने के बाद आपको एक चार नंबर का एम पिन बनाना पड़ेगा। जैसे ही आप एम पिन बनाओगे कुछ इस तरीके का आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा। आपको ज्वाइन नाउ करना है, welcome to Jio payments bank पे ज्वाइन नाउ करोगे, ये आपसे आपकी कोई डिटेल पूछेगा, जैसे कि आधार कार्ड, पैन कार्ड, ये सब डाल के आपका जो अकाउंट है वो ओपन होगा। नेक्स्ट आप कर लेंगे और यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन को आप एक्सेप्ट कर लोगे और एक्सेप्ट करने के बाद आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा get my document from DigiLocker. देखो अगर आपके फ़ोन में डिजी लॉकर की ऐप है, उसमें आपने अपने digitally Aadhaar card, PAN card ये सब अगर उसमें रखा हुआ है तो ठीक है, नहीं रखा हुआ तो कोई दिक्कत नहीं है। प्ले स्टोर से डिजी लॉकर का ऐप इंस्टॉल करो, उसके अंदर साइन अप करो और वहाँ पे अपने डिजिटली डॉक्यूमेंट उसके अंदर रख लो। फिर उसके बाद आप वापस यहाँ पे आ जाओगे, वो ऑटोमेटिकली आपके डॉक्यूमेंट को वहाँ से फेच कर लेगा और उसके बाद में थ्री स्टेप्स के अंदर आपका account open हो जाएगा। फर्स्ट में आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स डालनी है, आपका नाम, मोबाइल नंबर, ये सारी चीज़ें। सेकंड में आपको अपनी फाइनेंशियल डिटेल्स डालनी है, जैसे कि आपका पैन कार्ड, आपका ऑक्यूपेशन, ये सारी चीज़ें आप जो भी बेसिक चीज़ें पूछेगा वो फिल कर दोगे। थर्ड स्टेप में आपको सारी डिटेल्स फिल करके नेक्स्ट करना होगा। उसके बाद ही आपसे नॉमिनी की डिटेल्स पूछेगा, आप नॉमिनी ऐड करना चाहते हो तो येस कर सकते हो, नहीं करना चाहते तो आप नो कर सकते हो, बाद में भी उसको ऐड कर सकते हो। देन उसके बाद आपका वीडियो केवाईसी होएगा फाइनल स्टेप में। वीडियो केवाईसी के लिए आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड चाहिए होगा, जो कि वीडियो केवाईसी पे आपसे देखा जाएगा। और उसके बाद वीडियो केवाईसी कंप्लीट होते ही आपका जो अकाउंट है वो एक्टिवेट हो जाएगा। फिर आप अपने ऐप को क्लोज करके वापस से अपने अकाउंट सेक्शन में आओगे, माई जियो ऐप में बैंक सेक्शन में, तो वहाँ पे आपको अपना Jio Payments Bank का अकाउंट दिख जाएगा। वहाँ पे आप मनी भी ऐड कर सकते हो और प्रोफाइल सेक्शन में जाके आप अपना जो डेबिट कार्ड है, वर्चुअल डेबिट कार्ड का नंबर आपको मिल जाएगा। सारी चीज़ें, I F S C code वगैरह सारी चीज़ें आप वहाँ से देख सकते हो। तो इस सिंपल से तरीके से आप अपना अकाउंट Jio Payments Bank में ओपन करा सकते हो। अब एंड में बात कर लेते हैं कि क्या Jio Payments Bank अच्छा है कि बेकार है, यहाँ पे आपको अपना account open करना चाहिए या नहीं। देखो अगर आपको एक सेकेंडरी अकाउंट चाहिए यूपीआई यूज़ करने के लिए, या फिर आप स्टूडेंट हो, आपको एक जीरो बैलेंस अकाउंट चाहिए, आप ज़्यादा अपना अकाउंट में बैलेंस नहीं रख सकते, तो ऐसे में ही आपके लिए बहुत ही परफेक्ट बैंक अकाउंट है। लेकिन अगर आपको एक प्राइमरी बैंक अकाउंट चाहिए जहाँ पे कोई भी लिमिटेशन ना हो, तो ऐसे में ये आपके लिए उतना बेहतर ऑप्शन नहीं है। सेकेंडरी अकाउंट के लिए, स्टूडेंट के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। तो ये सारी चीज़ें हैं Jio Payments Bank के बारे में। होपफुली आपको समझ आई होंगी। सिंपल तरीके से मैंने बताया है। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना ऐसे और वीडियोस देखने के लिए। और आप चाहो तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में, तब के लिए thank you, bye bye.